Hello friends, welcome to my YouTube channel. आप सब लोग कैसे हैं? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे और इधर मैं भी अच्छी हूँ। तो मैं अभी इवनिंग का टाइम और मैं मॉर्निंग में ज़्यादा कुछ नहीं कर पाती हूँ क्योंकि जल्दी जल्दी में सारा काम होता है तो उसमें मैं कुछ भी रिकॉर्ड नहीं करती हूँ। तो अभी इवनिंग का टाइम है तो मैं इधर आलू बॉईल करने रख दी है और इसमें मेरा बथुआ बॉईल हो रहा है। तो आलू भरे हुए बथुआ के पराठे और बथुआ का रायता मैं आप
तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ मैं हरी मिर्च और वो मैंने काट लिया, सारे ये मसाले मैं इसमें आलू में ऐड कर दे रही हूँ, जिसमें मैंने आ, वो बथु वो पराठे बनाने को जो मैं तैयार कर रही आलू, उसमें सारे मसाले हींग वगैरह सारी कुछ डाल दिए मसाले, और इसमें हरी मिर्च धनिया भी डाल दिए और मेरा आलू तैयार हो गया भरने को। और और इधर मैं बथुए का रायता बना रही हूँ, जो मैंने दही फेंट लिया और दही में ये मैंने बथुआ पीस के रखा था, वो मैंने मैं, मिला दिया। और ये देखिए कितना अच्छा गाढ़ा गाढ़ा से रायता अच्छा। और इसमें मैं मसाले ऐड कर दे रही हूँ। तो यहाँ मैंने धनिया डाल दिए, गरम मसाला, नमक, मिर्च, ये सारे मसाले मैं ऐड कर देती हूँ। इसका रायता ना बहुत अच्छा लगता है टेस्ट में, और फिर शरीर के हिसाब से कि गर्मी भी होती, गर्म होता है बथुए का रायता, तो सर्दियों में इससे अच्छा और कोई बेस्ट चीज़ नहीं होती है रायते में बथुए का रायता। तो यहाँ मेरा रायता तैयार हो गया। और यहाँ मैं रिशु के लिए मैंने थोड़े से आलू रखे थे निकाल के, जो जिसमें मैं ज़रा सी मिर्च और नमक डाल देती हूँ, थोड़ा सा मिर्च डालती हूँ। और यहाँ मैंने ऑयल गरम कर लिया क्योंकि इसमें मैं तड़का मारूँगी रायते में हींग जीरे का, तो वही मैं गरम करके, क्योंकि इससे टेस्ट ना बहुत अच्छा आता है। तो तड़का मार के और इतना अच्छा सा सिंपल में नहीं लगता है जितना तड़का वाला अच्छा लगता है। तो यहाँ फिर मैं आटा गूंद गूंद रही हूँ। ये बथुआ बच गया था जिसे मैंने पीसा था, कुछ मैंने रायता बना दिया और कुछ मैं आटा में मिक्स कर लूँगी, जो आटा में मिक्स करके और फिर आलू के भरे हुए पराठे में बनाऊँगी। और यहाँ मैं मसाले ऐड कर रही हूँ इसमें भी, क्योंकि सादा नहीं अच्छे लगेंगे जब बथुआ मैंने मिक्स किया तो इसमें मिर्च और नमक, धनिया पाउडर, गरम मसाला, ये काला नमक, सारे मसाले ऐड कर लिया और मैं गूंद रही हूँ इस आटे को। और ये थोड़ी देर से मैं गूंद के रख दूँगी।
रखने के बाद फिर इसमें थोड़ा सा थोड़ी देर रेस्ट करने को रख दो तो अच्छा बन जाता है। और फिर मैं यहाँ पर रिशु का भी आलू मिक्स कर देती हूँ, क्योंकि सोचती हूँ कि चलो बार बार क्या हाथ धुलना है और सर्दी का तो मौसम है, इस वजह से फिर मैंने साथ में ही इसके भी मिक्स कर दिए। साथ में खा लेता है थोड़ा बहुत तो मैं इसके लिए बना देती हूँ थोड़ी मिर्च वाला। मिर्च क्या, मिर्च का नाम मात्र की पड़ती है, वैसे नमक का ही बनाती हूँ मैं। बच्चों को नुकसान भी करती है और वो भी नहीं। और मैं यहाँ बनाने लगी पराठे। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा बथुए का रायता और बथुए के आलू भरे हुए पराठे आपको कैसे लगे। और अच्छे लगे तो लाइक और शेयर और नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। और यहाँ मैं पराठे बना रही हूँ। तो इसमें थोड़ा सा वो लगता है कि ये थोड़ी थोड़ी सी वो हो जाए और ये ये पराठे बहुत टेस्टी लगते हैं। और गर्म, सर्दी में गरम गरम चीज़ें ही खानी। तो बथुआ बताते हैं कि गरम भी होता है तो बहुत अच्छा हेल्थ के लिए भी होता है। और फिर जितनी हरी सब्ज़ियाँ सर्दियों में हमें मिल जाती हैं और अच्छी होती हैं, उतनी फिर बरसात के मौसम में लेकिन उतना सेफ़ नहीं होता है जितना हम लोग इस टाइम खा लेते हैं। तो यहाँ मेरे आलू के
बथुआ का रायता और आलू का पराठा बथुआ और आलू भरा हुआ पराठा मेरा तैयार है। आइए आप लोग भी खा लीजिए आके और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.